नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube चैनल में। तो देखिए, हम लोगों ने क्लास नाइन ज्योमेट्री का चैप्टर नंबर सिक्स यानी कि सर्कल को स्टार्ट किया है, जिसमें हम लोग Practice Set 6.1 के क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं। तो आप लोग को बता देना चाहती हूँ कि क्वेश्चन नंबर वन से लेकर के थ्री तक के क्वेश्चंस को हमने ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया है और अभी इस वीडियो में हम देखने वाले हैं question number 4 to 6। ठीक है, ये हमारा देखो सर्कल चैप्टर का लेक्चर नंबर थ्री है। कौन सा लेक्चर है स्टूडेंट्स? लेक्चर नंबर थ्री। दो लेक्चर्स मैंने अपलोड कर दिए हैं, तो एक में मैंने बेसिक समझाया था, फिर दूसरे में हमने Practice Set 6.1 के तीन क्वेश्चंस को सॉल्व किया था। ठीक है, तो चलो हम देखते हैं Practice Set 6.1 के आगे के क्वेश्चंस। तो आगे बढ़ने से पहले आप लोग को बता देना चाहती हूँ, ये हमारा ऐप है स्टूडेंट्स Sk Class, जिसको आप लोग डाउनलोड कर सकते हो फ्रॉम प्ले स्टोर। यहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। देखो, आपको रेगुलर नोट्स मिल जाएंगे, इसके अलावा जो भी टेक्स्ट बुक है उसकी भी पीडीएफ वहाँ पे मिल जाएगी। और एक और इसका फ़ायदा है कि जो लाइव क्लासेस होंगे वो भी आप यहाँ पर इस ऐप में देख सकते हैं। ठीक है, ऑफिशियल इंस्टा आईडी है तो आप लोग इंस्टाग्राम पे भी हमें फॉलो कर सकते हैं फॉर रेगुलर अपडेट्स, और Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हो आप लोग। ओके, चलो हम शुरू करते हैं। तो देखिएगा, ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर फोर। तो पिछले तीन क्वेश्चंस अगर आप लोगों ने किए हैं तो ये क्वेश्चन भी आपको बहुत ही सिंपल लगेगा। चलो देखते हैं क्या लिखा है इसमें कि radius of a circle with centre O is 41 units, यानी कि हमारे पास क्या है जी, आज सर्कल पहले मैं बना देती हूँ। ठीक है, आज ये हमारा सर्कल हो गया, फिर इसमें हम कोड भी बना लेते हैं, तो ये हो गया जी कोड। ठीक है, और सेंटर क्या होगा, तो ये हमारा सेंटर हो जाएगा, ये देखो ये हो जाएगा सेंटर। ठीक है, चलो देखो अब इस क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है कि radius of a circle with centre O is 41 units, यानी कि देखो यहाँ पर जो सेंटर है ना, सेंटर को इन्होंने क्या लिखा है, पॉइंट ओ, यानी कि सेंटर को हम लोग ओ से डिनोट करेंगे। तो इसमें जो रेडियस बन रहा है वो कितने यूनिट्स का है, 41 यूनिट्स का। तो चलिए हम लोग रेडियस भी बना लेते हैं। तो रेडियस हम इधर ड्रॉ कर लेंगे। देखो यहाँ से लेकर के यहाँ तक इसको मैं ज्वाइन कर दूंगी, तो ये क्या हो जाएगा, रेडियस हो जाएगा इस सर्कल का, है ना। तो इसका लेंथ कितना दिया है, इसका लेंथ दिया गया है 41 यूनिट्स, यानी कि ये है बच्चों 41 यूनिट्स का। ठीक है, फिर आगे देखो length of a chord P Q is 80 units. तो देखो कोड का नाम भी यहाँ पर दिया गया है पी क्यू, राइट, और इसका लेंथ जानते हो कितना दिया है, तो 80 यूनिट्स दिया गया है, राइट। तो हमें फाइंड क्या करना है, find the distance of the chord from the centre of the circle, यानी कि ये सर्कल के सेंटर से देखो इस कोड तक का डिस्टेंस हम लोगों को फाइंड करना है, यानी कि ये हम लोगों को फाइंड करना है। ठीक है, तो मान लेते हैं कि यहाँ पर जो पॉइंट है वो क्या है, तो वो ए है, मतलब ओ से लेकर के ए तक का डिस्टेंस हम लोगों को बताना है। अब ये हम कैसे बताएंगे, अरे सिंपल है ना। देखो हमारे पास क्या क्या है बच्चों, हमारे पास ये है, ठीक है, इसके अलावा पी क्यू है। तो पी क्यू की मदद से हम लोग ये पी ए निकाल सकते हैं, क्योंकि हम जानते हैं अगर हम परपेंडिकुलर इसके ऊपर ड्रॉ करेंगे तो ये क्या करेगा, ये इसको टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देगा, बाइसेक्ट करेगा, है ना। यानी कि ये जितना होगा उतना ही ये भी होगा। यानी कहने का मतलब क्या है कि ये जो पी ए है ना, ये क्या हो जाएगा, पी क्यू का हाफ हो जाएगा। तो अगर पी क्यू अस्सी है तो ये कितना होगा, ये हो जाएगा चालीस। तो ये है, ये है, अब इन दोनों की मदद से हम ये निकाल सकते हैं, है कि नहीं। चलो जी आ जाओ, अब यहाँ पे हम इसका सॉल्यूशन शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हम लिख देंगे सॉल्यूशन। ठीक है, सब कुछ दिया गया है। पॉइंट ओ क्या है, ये सेंटर है। यहाँ पे हम लिखते हैं कि point O is the centre of the circle, point O is the centre of the circle and chord यहाँ पर क्या है, P Q is the chord. ये ऑलरेडी सब कुछ क्वेश्चन में दिया गया, हम कुछ भी यहाँ पे अपने से नहीं लिख रहे हैं। अब क्या क्या दिया है हमारे पास, पी ओ है, पी ओ मतलब क्या, रेडियस ऑफ द सर्कल, बोलो 41 यूनिट्स, ठीक है। इसके अलावा और क्या दिया गया है, और क्या इंफॉर्मेशन दी गई है हमारे पास, तो जो पी क्यू है ना, पी क्यू मतलब कोड, कोड कितना दिया है, 80 यूनिट्स दिया गया है, ये 80 यूनिट्स है। तो इसकी मदद से हमें फाइंड क्या करना है स्टूडेंट्स, तो हमें यहाँ पे फाइंड करना है ओ ए का लेंथ, यानी कि हमें यहाँ पर ओ ए निकालना है, क्योंकि यही तो है डिस्टेंस सेंटर और कोड के बीच का। अब ये हम कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, ये, ये जो है ना पी ए फाइंड करना पड़ेगा। तो देखो हम एक काम करते हैं, यहाँ पे हम लिखते हैं, क्या लिखेंगे कि ये जो ओ ए है ना, ओ ए परपेंडिकुलर है, किसके ऊपर परपेंडिकुलर है, पी क्यू के ऊपर परपेंडिकुलर है। क्यों परपेंडिकुलर है, आप सोचेंगे क्वेश्चन में तो वो दिया ही नहीं है, ऐसा आप लोग के मन में आना चाहिए, ठीक है। तो, अ, मैंने आपको क्या बताया था कि जो डिस्टेंस है ना वो हमेशा परपेंडिकुलर ही होता है। तो ये क्या है भाई, ये डिस्टेंस है, इसलिए क्या होगा, सीधा सीधा यानी कि परपेंडिकुलर होगा, ठीक। अब हमने प्रॉपर्टी सीखी हुई है कि perpendicular drawn from the centre of the circle to its chord bisects the chord, right. तो यहाँ पे हम लिखेंगे वो वाला स्टेटमेंट कि वी नो दैट, हम लोगों को मालूम है, क्या मालूम है, पूरा स्टेटमेंट आप लोग को लिखना है। देखो मैं बार-बार इसलिए लिख रही हूँ ताकि आप लोग को याद हो जाए, नहीं तो मैं ऐसे लिख करके मैं बोलती कि आप लोग खुद से लिख लेना, लेकिन, आ, आप लोग को यहीं पर पढ़ते पढ़ते याद हो जाए तो इससे अच्छी बात क्या होगी। बस आपको एग्जाम पे टाइम, एग्जाम के टाइम पे थोड़ा सा बस ऐसे रिवाइज करके जाना रहेगा, है ना। तो वी नो दैट, क्या बोला था मैंने कि a perpendicular, a perpendicular drawn from the centre of the circle, center of the circle to its chord, chord bisects the chord, ठीक है ना। यानी कहने का मतलब क्या है कि ये कितना हो जाएगा, ये जो पी ए है ना, पी ए, पी ए किसके इक्वल होगा, तो ए क्यू के इक्वल होगा, राइट। और ये दोनों किसके इक्वल हो जाएँगे, तो हाफ ऑफ पी क्यू। चलिए पी क्यू का लेंथ बताइए, 80 है ना, तो यहाँ पर हम लिखेंगे one by two into eighty, cancellation करेंगे तो टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट, यानी कि यहाँ पर क्या आ जाएगा बच्चों, 40 आ जाएगा। यानी कि कहने का मतलब क्या है कि this is P A which is equal to, देखो हमें ए क्यू की ज़रूरत नहीं है तो उसको नहीं लिखोगे तो भी चलेगा, यहाँ पे आप लिख दीजिएगा 40 यूनिट्स, ठीक है जी, ये हमें मिल चुका है 40 यूनिट्स। अब इसको ध्यान में रखना, यहाँ पर आ जाओ, मैं ना इधर लिख देती हूँ। अच्छा ये तो मैंने ऑलरेडी लिखा हुआ है, राइट। अब हम क्या करेंगे, अब ये जो राइट एंगल ट्रायंगल है इसमें हम लोग पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे, सिंपल। तो यहाँ पे देखो हम लिखते हैं कि in right angle triangle, right angle triangle इसका नाम क्या लिखोगे, तो ओ ए पी लिख दो, राइट, या फिर पी ए ओ कुछ भी लिख दो। तो हम लिख देते हैं ओ ए पी। इसमें हम कौन सा थ्योरम लगा रहे हैं बच्चों, तो पाइथागोरस थ्योरम लगा रहे हैं, राइट। तो यहाँ पे हम लिखते हैं बाय पाइथागोरस थ्योरम। चलिए बताइए पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है, तो सबसे पहले हाइपोटेनस का स्क्वायर आता है। तो इसमें हाइपोटेनस क्या होगा, यहाँ पर देखो 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, यानी इसके अपोजिट में जो साइड है वो हो जाएगा हाइपोटेनस, मतलब पी ओ का स्क्वायर। ये किसके इक्वल होगा, तो P A square plus A O square. तो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ P A square plus A O का स्क्वायर, ओके, ए ओ का स्क्वायर, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर सारे वैल्यूज को पुट करेंगे। तो पी ओ हमारे पास है क्या, जी हाँ बिल्कुल है, बोलो कितना है, 41 यूनिट्स, आप लोग देख सकते हो। तो इसके प्लेस पर मैं क्या लिख दूंगी स्टूडेंट्स, तो इसके प्लेस पर मैं लिख दूंगी 41 यूनिट्स, 41 का स्क्वायर। और पी ए, पी ए हमारे पास है ना, ये देखो अभी अभी निकाला 40 यूनिट्स, ओके जी। और फिर उसके बाद ए ओ तो हमारे पास नहीं है, यही तो हमें निकालना है। अब ये हम कैसे निकालेंगे, तो बस ज़्यादा कुछ नहीं, कैलकुलेशन कर लो, हो जाएगा, आंसर मिल जाएगा आप लोगों को। तो देखो हम एक काम करते हैं, फिर से वो अपना फॉर्मूला लगा लेते हैं, A square minus B square वाला, क्योंकि देखो आप इसका स्क्वायर करोगे, इसका स्क्वायर करोगे, काफ़ी लंबा जाएगा, इससे अच्छा सिंपल है फॉर्मूला लगा लो। यहाँ पे लिख देंगे 41 का स्क्वायर, इसको ये साइड बुलाओ, जब ये इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा। और यहाँ पर क्या है, ए ओ स्क्वायर, रहने दीजिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पे हम फॉर्मूला लगाएंगे, अच्छा बताओ कौन सा फॉर्मूला, तो A square minus B square क्या होता है, A plus B into A minus B, okay. तो देखो यहाँ पर ये ए है, ये बी है, तो सबसे पहले क्या आएगा, ए प्लस बी, यानी कि 41 प्लस 40, फिर दूसरे वाले ब्रैकेट में क्या आएगा स्टूडेंट, तो 41 माइनस 40 आएगा, राइट। और इधर क्या है, ए ओ स्क्वायर लिख दीजिए। अब इन दोनों को जोड़ो तो 4 4 8, यानी कि 81 यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर कितना आएगा, यहाँ पर 1 आएगा, which is equal to A O का स्क्वायर, ठीक है। 81 इंटू वन करोगे तो कितना आएगा, 81 ही आएगा, यानी हम यहाँ पे क्या बोल सकते हैं, A square which is equal to 81, right. अब इसको हटाना पड़ेगा तो यहाँ पे हम स्क्वायर रूट ले लेंगे, है ना, स्क्वायर हटाने के लिए यही तो किया जाता है, और ये भी आ जाएगा रूट के अंदर। अब क्या, तो देखो यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा, मतलब स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर बचेगा ओनली ए ओ, और यहाँ पर क्या आएगा, 9 आएगा, क्योंकि स्क्वायर रूट ऑफ 81 क्या होता है, 9 होता है। तो देखो हमें ए ओ मिल चुका है और यही तो हमें निकालना था, हमें डिस्टेंस से निकालना था ना। देखो यहाँ पर मैंने लिखा भी था, क्या फाइंड करना है हम, हमें ओ ए, है ना, ओ ए ये क्या है, distance, distance from centre Centre to the chord, यानी कि कोड और सेंटर का डिस्टेंस, सेंटर के बीच का जो डिस्टेंस है वो हमने निकाल लिया, यानी कि ओ ए हमने निकाल लिया है, ठीक है। तो आंसर इसका आप कैसे लिखेंगे, ऐसे लिखिएगा कि the distance of the chord from the centre of the circle is, uh, 9 unit. Okay, आ जाइए यहाँ पे मैं लिख देती हूँ लास्ट में इसका आंसर कि therefore distance of the, of the chord from the center of the circle is center of the circle is 9 units. समझे? तो ये है बच्चों आप लोगों का फाइनल आंसर। आप देख सकते हो यहाँ पर आपका थर्ड नहीं फोर्थ क्वेश्चन भी कंप्लीट होता है। तीन तो हम लोग पहले ही कर चुके थे ना, ये फोर्थ वन था, ठीक है ना। देख लीजिए, आपको समझ में आ रहा होगा, सिंपल है ये भी, ठीक। ये 9 है, 9 यूनिट्स, ये 9 है, समझ गए ना। तो अभी तक हमने जितने भी क्वेश्चन सॉल्व किए उसमें हमें क्या करना था, कुछ ना कुछ फाइंड करना था। अब इसके आगे जो दोनों क्वेश्चन है ना उसमें हमें प्रूफ करना रहेगा, यानी आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दी रहेगी उसका यूज करके आपको प्रूव करना रहेगा, ठीक है। तो आ जाइए देखते हैं, देख लीजिए फिफ्थ क्वेश्चन। तो इसमें क्या लिखा हुआ है हम समझते हैं। देखो आपके सामने ये फिगर दिया गया है और इसमें लिखा है कि इन गिवन फिगर, यानी कि इस फिगर में centre of two circle is O, यानी कि हमारे पास दो सर्कल है, आप देख सकते हो, एक तो छोटू वाला एक बड़ा वाला, इन दोनों का सेंटर क्या है स्टूडेंट्स, ओ है। फिर यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि कोड ए बी जो है ना, बड़े वाले सर्कल का कोड क्या है, ए बी, ये क्या करता है, छोटे वाले सर्कल को दो पॉइंट्स पे इंटरसेक्ट करता है। कौन कौन से पॉइंट्स पे, पॉइंट पी पर और पॉइंट क्यू पर, जैसा कि आप लोग इस फिगर में भी देख सकते हैं। तो फिर हमें यहाँ पे प्रूव करना है, क्या प्रूव करना है, A P which is equal to B Q, ये चीज़ हम लोगों को प्रूव करना है। ए पी कहाँ पर है, ये रहा ए पी, राइट, ये रहा ए पी और ये रहा बी क्यू, दोनों को हमें इक्वल लाना है। अब ये सब कैसे आएगा चलिए समझते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने आप लोग को सिखाया है कि जब भी ऐसा कुछ क्वेश्चन आता है तो पहले क्या लिखने का स्टूडेंट, गिवन लिखने का। प्रूफ वाले क्वेश्चन में हमें ये सब कुछ लिखना पड़ता है ना, गिवन लिखेंगे, फिर टू प्रूफ लिखेंगे, फिर उसके नीचे से प्रूफ, अ, हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्या करेंगे। गिवन में हम क्या लिखेंगे, तो वही गिवन हमें ज़्यादा सोचना ही नहीं पड़ता, जो क्वेश्चन में दिया गया है वही उठा करके लिख देने का। तो क्या दिया है, आप यहाँ पे लिख सकते हो कि centre of two circle, centre of two circle is O. और क्या इंफॉर्मेशन दी गई है कि chord A B of a bigger circle, chord A B of a bigger circle intersects the smaller circle, intersects the smaller circle In points P and Q. तो ये हो गया गिवन। अब उसके बाद हम इधर क्या लिखेंगे, टू प्रूव लिखेंगे। तो टू प्रूव में हम क्या लिखते हैं, जो हम लोगों को प्रूव करना होता है हम उसको लिखते हैं। क्या प्रूव करना है, A P which is equal to B Q. तो यहाँ पर मैंने लिख दिया A P which is equal to B Q, ठीक है। इसके बाद हमें क्या लिखना होता है, तो अगर हम कुछ कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं तो उसको हम यहाँ पर लिख सकते हैं। तो चलो हम ना यहाँ पे कंस्ट्रक्शन भी कर देते हैं स्टूडेंट। कंस्ट्रक्शन में क्या करना होगा जानते हो, कंस्ट्रक्शन में हमें ये करना होगा, यहाँ से ना हम लोग एक परपेंडिकुलर लाइन खींचेंगे। कहाँ पर, एक परपेंडिकुलर लाइन खींचेंगे, ठीक है। किसके ऊपर हम ये परपेंडिकुलर लाइन खींचेंगे, तो ये ए बी के ऊपर, कोड ए बी के ऊपर, राइट। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कंस्ट्रक्शन में, ये क्या हो रहा है, यहाँ पे हम लिखेंगे construction, draw segment A B, A B नहीं, यहाँ पे हम एक कोई पॉइंट ले लेते हैं। मान लीजिए यहाँ पर मैंने पॉइंट ले लिया है जेड, राइट। तो क्या लिखेंगे, सेक ओ जेड, या फिर ऐसे लिखो इसको, एक मिनट रुकना ज़रा, यहाँ पे मैंने क्या लिख दिया बच्चों, जेड, राइट। तो ड्रॉ ओ जेड जो परपेंडिकुलर होगा, किसके ऊपर परपेंडिकुलर होगा, तो ए बी के ऊपर परपेंडिकुलर हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमने कंस्ट्रक्शन में लिख दिया है, ठीक। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से इसका जो प्रूफ है ना वो हम शुरू करने जा रहे हैं अब। तो देखो अभी यहाँ पर हम क्या करेंगे ना, पहले हम छोटा वाला सर्कल ले लेते हैं। तो यहाँ पे हम लिखते हैं, ये कैलकुलेशन हम किसके लिए कर रहे हैं, छोटे वाले सर्कल के लिए। तो यहाँ पे हम लिखेंगे फॉर स्मॉलर सर्कल। देखते जाओ, देखना आपको लास्ट में बहुत ही ये सिंपल लगेगा। देखो हम एक काम करेंगे, फॉर स्मॉलर सर्कल मैंने लिख दिया। यहाँ पर देखो ये जो ओ जेड है ना स्टूडेंट, ये क्या है, परपेंडिकुलर है। किसके ऊपर परपेंडिकुलर है, तो पी क्यू के ऊपर परपेंडिकुलर है, हम लोग देख सकते हैं, है ना। तो देखो ये किसके ऊपर परपेंडिकुलर है, इस पी क्यू कोड के ऊपर परपेंडिकुलर है छोटे वाले सर्कल में। तो यहाँ पर मैं लिख देती हूँ कि O Z which is perpendicular on chord P Q, ठीक है, कोड पी क्यू। ये हमने कहाँ से लिखा, तो ये हमने कंस्ट्रक्शन से लिखा। तो यहाँ पर बता दीजिएगा फ्रॉम कंस्ट्रक्शन, ठीक है जी। अब देखो हमने वो प्रॉपर्टी सीखी हुई है कि perpendicular drawn from the centre of the circle to the chord bisects the chord, right. तो यहाँ पर क्या हो सकता है कि ये जो पी जेड है ना, ध्यान से देखना, आप लोग को क्या बताना चाहती हूँ, कलर थोड़ा चेंज करके बता देती हूँ। देखो यहाँ पर ये जो पी जेड है ना वो किसके कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, तो जेड क्यू के इक्वल हो जाएगा। क्यों ऐसा, क्योंकि हमने प्रॉपर्टी में सीखा हुआ है। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स, यहाँ पर हम डायरेक्टली लिख सकते हैं, ये कलर आप लोग को शायद नहीं दिख रहा होगा, आई थिंक दिखना तो चाहिए, जाने दो, मैं रिस्क नहीं लेना चाहती हूँ, नहीं दिखेगा फिर प्रॉब्लम हो जाएगी। आ जाओ, हम्म, इसी कलर से बताती हूँ, ठीक है।
क्या बोला था मैंने, ये जो पी जेड है ना वो किसके इक्वल हो जाएगा, तो क्यू जेड के इक्वल हो जाएगा, ठीक है जी। क्यों, इसका कारण क्या लिखोगे, तो वही जो लंबा चौड़ा हमने स्टेटमेंट सीखा था वही आपको लिखना है पूरा, कि अब परपेंडिकुलर पूरा लिखिएगा। चलो मैं आपको पूरा ही लिख करके बता देती हूँ, जितने बार लिखोगे उतने बार आपको मतलब अच्छे से याद होगा। A perpendicular drawn from the, from the, from centre of a circle, from the centre of a circle to its chord bisects the chord, ठीक है जी। तो देखो यहाँ पर हम एक काम करेंगे, इसको लिखते हैं ना इक्वेशन नंबर वन, इसको हम क्या लिखेंगे स्टूडेंट, इक्वेशन नंबर वन करके लिख देंगे, ठीक। इतनी बातें आपको समझ में आई, इतने में तो कुछ भी डाउट नहीं होना चाहिए। देखो कितने आसानी से हमने किया। अब उसके बाद हम लोग बिगर सर्कल की बात करेंगे। तो यहाँ पर अभी कैलकुलेशन जो होगा वो किसके लिए होगा, बड़े वाले सर्कल के लिए होगा। तो यहाँ पे हम लिखते हैं बच्चों फॉर बिगर सर्कल। अब बिगर सर्कल में क्या है कि जो ओ जेड है ना, ध्यान से देखना, ओ जेड परपेंडिकुलर है, किसके ऊपर परपेंडिकुलर है बच्चों, तो देखो ये जो ए बी कोड है इसके ऊपर वो परपेंडिकुलर है, है कि नहीं, आप लोग देख लो एक बार, मैं आपको फिगर में दिखा देती हूँ, नीचे आओ। देखो यहाँ पर ये जो ओ जेड है ना वो कोड ए बी के ऊपर परपेंडिकुलर है कि नहीं, जी बिल्कुल है, राइट। तो वही मैंने यहाँ पर लिखा है। और अगर ये परपेंडिकुलर है तो फिर ए जेड और जेड बी दोनों आपस में क्या हो जाएंगे स्टूडेंट्स, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि so therefore A Z, A Z which is equal to किसके इक्वल होगा, तो बी जेड के इक्वल हो जाएगा। और ये हमने कैसे लिखा, तो वही स्टेटमेंट फिर से आपको लिखना होगा, इसको हम इक्वेशन नंबर टू लिखेंगे और फिर से यही पूरा स्टेटमेंट आप लोगों को लिख देना है, ठीक है जी। तो आ जाइए फिर से स्टेटमेंट लिखना पड़ेगा, चलो लिखते हैं, है ना। A perpendicular drawn from the perpendicular, right है ना, perpendicular drawn from the centre of the circle, center of a circle to its chord bisects the chord, to its chord bisects the chord, right. तो इसीलिए हमने ये लिखा है। अब हमें क्या करना है, इक्वेशन नंबर वन और टू को हमें देखना है अच्छे से, ठीक है। क्या करेंगे हम जानते हो, इक्वेशन नंबर वन ये है और इक्वेशन नंबर टू ये है, तो हम क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर टू में से वन को हम माइनस करेंगे, ठीक है। ऐसा करने से क्या होगा, जो हमें प्रूफ करना है ना वो हो जाएगा। अभी आप देखिएगा कैसे होगा। हम यहाँ पे लिखते हैं कि फ्रॉम वन एंड टू, वन और टू से, फ्रॉम वन एंड टू। तो देखो हम क्या करेंगे, टू में से वन को माइनस करेंगे, यानी लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड से माइनस करना होगा। तो देखो ए जेड को हम माइनस करेंगे स्टूडेंट्स पी जेड में से, इसके अलावा बी जेड में से हम किसको माइनस करेंगे, मतलब ए जेड में से पी जेड को माइनस करेंगे और बी जेड में से हम किसको माइनस करेंगे, तो क्यू जेड को माइनस कर देंगे। ये लीजिए जी हमने माइनस कर दिया, राइट। अब आप लोगों को आंसर मिलने वाला है, चिंता मत करना, देखो आसानी से मिलेगा। आपको क्या करना है, वो जो फिगर है ना उसमें देखना है। रुको मैं इसको थोड़ा सा छोटा करूँ क्या, या फिर ऊपर नीचे करके बताऊँ। पहले इसको देखो, इधर क्या लिखा है A Z minus P Z, क्या लिखा है, ए जेड में से हमें पी जेड को माइनस करना है। तो इधर आप आ जाओ, यहाँ पर आ जाइए, क्या लिखा था A Z minus P Z. तो अगर मैं ये पूरे ए जेड में से इतना घटा दूं, यानी कि देखो ये जो पी जेड है ना, अगर मैं इसको हटा दूं तो फिर क्या मिलेगा मुझे, ए पी मिल सकता है। अरे देखो आपको बताने की कोशिश करती हूँ, ये जो पूरा फिगर है ना मुझे ना फिर से यहाँ पर बनाने दो, फिर आपको समझ आएगा। आ जाओ, मैं ना यहाँ पे फिर से वापस से वो पूरा यहाँ पे फिगर बनाती हूँ ताकि आपको समझ आए। देखो जी यहाँ पे हम एक सर्कल बनाते हैं, ये लो जी मैंने सर्कल बना लिया, ठीक है। फिर एक और सर्कल बनाएंगे, ये खत्म हो जा, फिर ये एक और सर्कल बनाएंगे इसके अंदर, ठीक है, ऐसे ही तो बना हुआ था। और फिर यहाँ पर एक कोड भी बनाना है हम लोगों को, ये लीजिए मैंने इधर कोड भी बना दिया, ठीक। नेमिंग कैसे की थी हमने, यहाँ पर क्या था, पॉइंट ओ था, राइट, इधर क्या था, जेड था, इधर था पी एंड क्यू, यहाँ पर था ए एंड बी, ठीक है, ऐसे ही करके था, राइट। और यहाँ से हमने ये लाइन खींची थी। अब इधर देखो इसमें क्या लिखा हुआ है, ये फिगर में देखते जाइएगा और समझते जाइएगा। यहाँ पर क्या लिखा है student, A Z minus P Z, यानी कि ये जो पूरा ए जेड है ना इसमें से मुझे क्या करना है, इतना वाला हिस्सा निकाल देना है। तो अगर मैं पूरे में से इतना वाला हिस्सा निकाल दूं तो मेरे पास क्या बचेगा, ए पी बचेगा ना। तो मैं क्या कर सकती हूँ, इसके प्लेस पर क्या लिख सकती हूँ बच्चों, ए पी लिख सकती हूँ। बात समझ में आई कैसे मैंने ए पी लिखा। फिर वैसे इधर भी देखिएगा B Z minus Q Z, यानी कि ये जो पूरा है ना बी जेड, इसमें से मुझे क्या माइनस करना है, ये जो क्यू जेड है इसको हटा देना है। तो अगर मैं इसमें से ये वाला पार्ट निकाल दूं तो फिर यहाँ पे बचेगा क्या, बी क्यू बचेगा। तो यहाँ पर मैंने क्या लिख दिया बच्चों, बी क्यू, और यही तो हम लोगों को प्रूव करना था। देखो इधर देखो टू प्रूव में हमने क्या लिखा है, A P which is equal to B Q, और हमें यहाँ पर मिला भी क्या है, A P which is equal to B Q, यानी जो हमें प्रूव करना था हमने तो कर दिया। तो यहाँ पर हम लोग लास्ट में आंसर क्या लिख देंगे कि हेंस कॉमा प्रूव्ड, यानी कि जो प्रूव करना था वो हमने प्रूव कर दिया, बस खत्म कहानी, यहीं तक करना था, ठीक है। इसको मैं मिटा देती हूँ, चलो जी देख लो एक बार पूरा स्टार्टिंग से छोटा बड़ा करके हर एंगल से दिखा देती हूँ। देखो पहले गिवन लिखना, टू प्रूफ लिखना, कंस्ट्रक्शन लिखना और प्रूफ में आपको ये सारी चीजें लिखनी है और काफी सिंपल है, समझ करके करोगे ना बहुत ही इजी लगेगा आप लोगों को, ठीक है।
चले आगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए स्टूडेंट्स, इसमें क्या लिखा हुआ है कि prove that if a diameter of a circle bisects two chords of the circle then those two chords are parallel to each other. यानी इसमें क्या बोला गया है, मान लीजिए हमारे पास क्या है, एक सर्कल है, ठीक है, और सर्कल में कितने कोड्स है, दो कोड्स हैं। तो एक कोड मैंने यहाँ पर बना दिया, एक कोड मैंने यहाँ पर बना दिया, ठीक है। तो एक डायमीटर है जो क्या करता है, उन दोनों कोड्स को ना बाइसेक्ट करता है। बाइसेक्ट करने का मतलब क्या, टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। तो देखो डायमीटर कहाँ से जाता है, पॉइंट से होकर के जाता है, सेंटर से होकर के जाता है ना। तो यहाँ पर मैंने ये डायमीटर खींच दिया, ठीक है। तो ये डायमीटर जो है ये क्या करेगा, इनको टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेगा, यानी ये जितना उतना है ये भी, ये जितना उतना है ये भी होगा, राइट। तो फिर हमें ये चीज प्रूव करना है कि वो जो दोनों कोड्स है ना वो आपस में पैरेलल है, यानी कि this is parallel to this, ये हमें प्रूव करना है, ठीक है। अब देखो पैरेलल के लिए हमने कई सारे क्या पढ़े हुए हैं, मतलब हमने ना और टेस्ट पढ़े हुए हैं। कौन कौन से टेस्ट हमने देखे थे, तो अल्टरनेट एंगल टेस्ट देखा था, इसके अलावा हमने इंटीरियर एंगल टेस्ट देखा था, राइट। तो यहाँ पर हम कौन सा टेस्ट यूज करेंगे स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर ना हम लोग इंटीरियर एंगल टेस्ट का यूज करके, इंटीरियर एंगल टेस्ट, ओके, इसका यूज करके हम लोग इसको प्रूव करेंगे कि ये दोनों क्या है, पैरेलल है। अब देखो इंटीरियर एंगल टेस्ट क्या होता है, तो इंटीरियर में ये होता है, जैसे मान लीजिए मेरे पास ये दो लाइंस है, ठीक, और यहाँ पर एक, एक क्या है, ट्रांसवर्सल है। तो अगर इन दोनों का सम, यानी इसका और इसका दोनों का सम मिला करके 180 डिग्री हो जाता है, यानी कि ये इंटीरियर एंगल्स अगर सप्लीमेंट्री हो जाते हैं, तो फिर इंटीरियर एंगल टेस्ट से मैं क्या बोल सकती हूँ कि these two lines are parallel. तो बस यहाँ पर हमें यही चीज़ यूज़ करना है, यानी हम क्या करेंगे, देखो इसको और इसको क्या करेंगे, ये 90 आ जाएगा, ये 90, अभी देखना कैसे आएगा, मैं सब कुछ बताऊंगी, बस अभी थोड़ा इसका ओवरव्यू समझिए, ओवरव्यू, ठीक है, यानी ऊपर ऊपर से समझो, अभी आपको पूरा लिख करके भी बताऊंगी, ओके। ये 90 लाएंगे, ये 90 लाएंगे, तो 90 90 जोड़ करके कितना हो जाएगा, 180, और ज्यों ही ऐसे आएगा हम बोल देंगे कि by interior angle test these two chords are parallel to each other, okay. चलो जी, अब हम इसका सॉल्यूशन शुरू करते हैं स्टूडेंट्स। क्या करना होगा, पहले फिगर बनाना होगा, है ना, पहले गोला बना लो। क्या बनाना है, सर्कल बनाना है। ये कलर ना अजीब, मतलब वो दिखाई नहीं देता होगा मुझे ऐसा लगता है। चलिए फिर हम एक काम करते हैं, यहाँ पर ये भी बना लेते हैं, कोड्स भी बना लेते हैं। ये पहला कोड, ये दूसरा कोड, ठीक। और सेंटर कहाँ पर होगा, सेंटर तो बीचों बीच होगा, हम सभी जानते हैं। फिर क्या, फिर यहाँ पर हम डायमीटर बना लेते हैं, ये डायमीटर, और इसको ना इधर थोड़ा इधर, हाँ अब ठीक है। ये क्या हो गया, डायमीटर हो गया इस सर्कल का।
और सुनो, ये डायमीटर क्या कर रहा है, इस कोड को, इन दोनों कोड्स को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है, यानी कि ये जितना होगा उतना ये भी होगा, ये जितना होगा उतना ही ये भी होगा, ठीक है। इतनी बात समझ में आई। अब ये सब कुछ हम कैसे करेंगे, आ जाओ देखते हैं। यहाँ पर हम लिख देते हैं पहले तो गिवन। तो गिवन में क्या-क्या लिखोगे स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे कुछ नाम वगैरह दिया नहीं है तो कोई बात नहीं, हम लोग अपने मन से नाम लिख देते हैं। मान लीजिए इस कोड का नाम क्या है ए बी और इस कोड का नाम क्या है बच्चों पी क्यू। इसके अलावा ये वाला जो पॉइंट है, मान लीजिए ये एम है और ये क्या है एन, राइट, ठीक है ना, सब कुछ तो हमने नेमिंग कर दी। और जो इसका सेंटर है ना वो क्या है पॉइंट ओ। तो यहाँ पे हम लिखेंगे A B and P Q are two chords, right, A B and P Q. ऐसे पहले लिखो कि point O is the centre of the circle, is the centre of the circle and A B and P Q are chords, A B and P Q ये दोनों क्या है, कोड्स हैं, right, P Q are chords, right. ये बात हमने बता दी। इसके अलावा यहाँ पर और कुछ भी दिया गया था कि ये जो दोनों, मतलब ये जो डायमीटर है, जैसे डायमीटर यहाँ पर क्या हो जाएगा, मान लीजिए मैंने यहाँ पर ले लिया है एक्स और यहाँ पर ले लिया है वाई, तो ये जो एक्स वाई डायमीटर है ये क्या कर रहा है, ये इन दोनों जो, अ, यहाँ पे कोड्स हैं इनको बाइसेक्ट कर रहा है, राइट, है ना। देखो यहाँ पर पॉइंट एम पर और पॉइंट एम पर, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे स्टूडेंट्स कि diameter bisects chord A B and chord A B and chord, दूसरा कोड कौन सा है पी क्यू, ठीक है, कौन से पॉइंट पे, at point M and N, at point M and N respectively. Respectively लिखना जरूरी होता है, जानते ही हो क्यों, ठीक है। तो ये सब कुछ हमने गिवन में लिख दिया है। तो देखो अगर ये बाइसेक्ट कर रहा है, यानी कहने का मतलब क्या है कि ए एम और एम बी यहाँ पर इक्वल हो जाएँगे, तो आ जाइए हम ये भी लिख देते हैं कि सो देयरफॉर क्या होगा, A M which is equal to क्या होगा बच्चों, बी एम होगा, एंड यहाँ पर क्या होगा, नीचे क्या होगा, तो पी एन और क्यू एन भी आपस में क्या हो जाएँगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएँगे, तो P N which is equal to Q N. तो ये सब कुछ कहाँ पर था, गिवन में था, राइट। अब उसके बाद यहाँ पर हमें लिखना होगा स्टूडेंट टू प्रूफ। तो प्रूफ में हमें क्या लिखना है, यहाँ पर क्या बोला गया था कि ये प्रूफ करो कि जो दोनों कोड्स है ना वो आपस में क्या है, पैरेलल, यानी हमें यहाँ पर A B is parallel to P Q ऐसा हम लोगों को प्रूफ करना है, ठीक है। यहाँ पे कोड भी और लगा लो, इधर कोड लिख देना, chord A B is parallel to chord P Q, ठीक है। ये चीज हम लोगों को प्रूव करना है। अब कैसे होगा, आ जाइए यहाँ से हम इसका जो प्रूफ है ना वो हम शुरू करते हैं स्टूडेंट्स। चलिए समझते हैं कि क्या करना होगा। मैंने आप लोग को पहले ही बता दिया है कि यहाँ पर हम लोग टेस्ट लगाएंगे। कौन सा टेस्ट लगाएंगे, तो इंटीरियर एंगल टेस्ट लगाएंगे, जिसकी मदद से ये दोनों पैरेलल प्रूव हो जाएंगे। यानी हमारा यहाँ पर मेन मोटिव क्या है, इसको 90 डिग्री लाना और इसको भी 90 डिग्री लाना। अगर ये दोनों 90 90 आ जाए, मतलब 90 90 अगर ये दोनों आ गए, फिर हमारा काम एकदम आसान हो सकता है। तो कैसे करेंगे, देखो यहाँ पर हम सबसे पहले लिखते हैं कि, अ, क्या लिखेंगे कि यहाँ पर देखो, अभी मैं इसकी बात कर रही हूँ, इसमें ए एम और एम बी दोनों क्या है, आपस में इक्वल है। तो यहाँ पर मैंने लिखा कि A M which is equal to क्या है बच्चों, देखो यहाँ पे लिखा भी था A M which is equal to क्या है, बी एम, राइट। तो ए एम और बी एम इक्वल है, इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो पॉइंट एम है ना, ये क्या बन जाएगा, मिड पॉइंट बन जाएगा। किसका मिड पॉइंट बन जाएगा, तो कोड ए बी का मिड पॉइंट बन जाएगा। ऐसे ही तो होगा ना। मान लीजिए मेरे पास एक क्या है बच्चों, लाइन सेगमेंट है, राइट। तो, अ, यहाँ पर क्या है, मान लीजिए पॉइंट ओ है, यहाँ पर है ए और यहाँ पर है बी। मैंने क्या बोला कि A O which is equal to B O, यानी ये जितना है उतना ही ये भी है, यानी ये जो पॉइंट ओ है ये क्या हो जाएगा, मिड पॉइंट हो जाएगा इस लाइन सेगमेंट का। तो सेम चीज यहाँ पर भी है, अगर ए एम और एम बी दोनों आपस में इक्वल है तो एम क्या बन जाएगा, मिड पॉइंट बन जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि so therefore point M, point M is the mid point of mid point of chord A B. ठीक, अब मैं आप लोग को कुछ याद दिलाना चाहती हूँ। याद करो बेसिक कंसेप्ट का वीडियो जिसमें मैंने आपको दो थियरम्स बताए थे। पहला तो ये बताया था कि a perpendicular drawn from the centre of the circle to its chord bisects the chord, right, ये पहला था। दूसरा मैंने आपको क्या बताया था, दूसरा ये बताया था कि अगर सेंटर से लेकर के कोड का जो मिड पॉइंट है, अगर वहां से कोई सेगमेंट जाती है तो फिर वो सेगमेंट क्या होता है, वो कोड के ऊपर परपेंडिकुलर होता है। याद है आप लोगों को? नहीं याद है तो आज मैं आप लोग को एक बार दिखाना चाहती हूँ कहाँ पर था वो स्टेटमेंट, मैंने आपको बताया भी था। ये लीजिए, ये वाला स्टेटमेंट क्या बताया था मैंने आप लोग को इसमें कि the segment joining the centre of a circle, यानी वो सेगमेंट जो क्या करता है, सेंटर, अ, मतलब सर्कल का जो सेंटर है उसको ज्वाइन करता है। किससे ज्वाइन करता है, तो कोड के मिड पॉइंट से ज्वाइन करता है। वो सेगमेंट क्या होगा, वो परपेंडिकुलर होगा कोड के ऊपर, राइट। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे ना स्टूडेंट्स, यही वाली प्रॉपर्टी यूज करेंगे। ओके, तो देखो यहाँ पर कहाँ थे हम, इधर, राइट, यही थे ना। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, तो उस स्टेटमेंट से हम क्या बोल सकते हैं कि ये वाला जो एंगल है ना वो कितने डिग्री का हो जाएगा, 90 डिग्री का हो जाएगा। क्यों ऐसा, क्योंकि देखो अभी ये 90 डिग्री था नहीं, हमने ये लाया। कैसे लाएंगे, देखो यहाँ पर ये क्या है, सेंटर है, और ये क्या है, ये इस कोड का मिड पॉइंट है। तो सेंटर और मिड पॉइंट को जो जा-, जो ज्वाइन करने वाली लाइन है ना वो क्या होती है बच्चों, इसके ऊपर परपेंडिकुलर होती है। कैसे, अरे हमने वो थियरम में देखा था। तो यहाँ पर हम क्या बोल सकते हैं, therefore we can say that कि एंगल, कौन सा angle, O M A, एंगल ओ एम ए ये कितना डिग्री हो सकता है, तो 90 डिग्री हो सकता है। बाय विच थियरम, तो यहाँ पर आप लोगों को स्टूडेंट्स थियरम भी लिख करके बताना होगा। ओके चलिए जी, थियरम इधर हम लिख देते हैं, ये दोनों तो छोटे छोटे हो गए, ठीक है। क्या था थियरम, पूरा स्टेटमेंट आप लोग को लिखना पड़ेगा कि यहाँ पर लिखेंगे अ लाइन, लाइन लिखो या फिर सेगमेंट लिखो चलेगा। Okay, a line joining the centre of the circle and mid points, mid points of its chord, its chord, a line joining the center of the circle and midpoints of its chord is perpendicular to the chord, is perpendicular to the chord। ठीक है जी, समझ गए ना। ये स्टेटमेंट अब भी आप लोग याद कर लेना, ये भी आप लोग को लिखना पड़ सकता है। तो अगर ये परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर मतलब एकदम सीधा, यानी कि यहाँ पर कितने डिग्री का एंगल बनेगा, तो 90 डिग्री का एंगल बन जाएगा। और इसको हम लिखेंगे इक्वेशन नंबर 1। क्या लिखेंगे, इक्वेशन नंबर 1, राइट। इतनी बातें समझ में आई। तो जैसे हमने यहाँ पर कैलकुलेशन किया वैसे ही यहाँ पर भी करना होगा, यानी ये वाला जो एंगल है ना, इसको भी हम 90 डिग्री लाएंगे। कैसे लाएंगे देखो आप लोग को बता दूँ, ये तो हो गया ना। अब उसके बाद देखो यहाँ पर हमने क्या लिखा था गिवन में कि पी एन और क्यू एन दोनों आपस में क्या है, कॉन्ग्रुएंट है। तो देखो मैं यहाँ पे लिखती हूँ कि and P N which is equal to Q N, ये दोनों आपस में क्या है, कॉन्ग्रुएंट है, राइट। तो अगर ये दोनों कॉन्ग्रुएंट है यानी पॉइंट एन क्या हो जाएगा, मिड पॉइंट हो जाएगा इनका, राइट। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे कि therefore point N is the, point N is the mid point of chord P Q, right. ये कोड पी क्यू का क्या है, मिड पॉइंट है। और अगर ऐसा है तो हमने ये प्रॉपर्टी में देखा है कि अगर सर्कल का सेंटर और कोड का मिड पॉइंट ये दोनों जिस भी लाइन सेगमेंट से ज्वाइन किए जाते हैं वो लाइन सेगमेंट क्या होता है, कोड के ऊपर परपेंडिकुलर होता है, यानी कि यहाँ पर 90 डिग्री का एंगल बनेगा। तो सीधा सीधा आप क्या लिख दोगे कि angle O N P which is equal to 90 degree. Okay जी, आ जाइए यहाँ पे हम लिख देते हैं कि therefore angle O N P which is equal to 90 degree. और इसका आप कारण क्या लिखोगे, यहाँ पे हम लिख देंगे बच्चों इक्वेशन नंबर 2, और इसका रीजन भी आपको लिखना पड़ेगा, तो यही पूरा लिखिएगा, a line joining the centre of the circle and mid points of its chord is perpendicular to the chord. लिख लोगे ना। अब ये काम मैं आप लोग को दे रही हूँ, हर बार मैंने स्टेटमेंट लिखा है, अब ये आप लोगों को लिखना पड़ेगा, ठीक है जी, लिख लीजिएगा पक्का। ये देखो मैंने ये डैश डैश कर दिया है, यानी आप लोग को लिखना है, छोड़ना नहीं है, ठीक है।
चलो तो ये हो गया इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू। अब हम क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर वन और टू से हम कुछ समझने की कोशिश करेंगे। देखो अभी यहाँ पर आप लोग आ जाइए, इधर आ जाइए। मैंने क्या ला दिया है, इसको भी 90 डिग्री ला दिया है, इसको भी 90 डिग्री ला दिया है, राइट। और ये दोनों लाइंस आप देख ही रहे हैं। तो देखो ये भी 90, ये भी 90। अगर मैं इन दोनों को सम करूँ, ये दोनों क्या है भाई, इंटीरियर एंगल्स है, इंटीरियर एंगल्स है, आप देख सकते हो। तो अगर इंटीरियर एंगल सप्लीमेंट, मतलब हमारे पास दो लाइन्स दिए गए और उनके इंटीरियर एंगल्स अगर सप्लीमेंट्री हैं तो फिर हम क्या बोल सकते हैं कि वो जो दोनों गिवन लाइन्स है ना वो आपस में क्या हो जाएंगे, पैरेलल हो जाएंगे। कौन से टेस्ट से, तो इंटीरियर एंगल टेस्ट से। तो देखिएगा यहाँ पर वही वाली प्रॉपर्टी हम यूज करेंगे, इंटीरियर एंगल टेस्ट वाली। तो देखो ये नब्बे, ये नब्बे, दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, 180, राइट। दोनों को जोड़ेंगे तो 180 आ जाएगा। 180 का मतलब क्या होता है, सप्लीमेंट्री, राइट। तो अगर ऐसा है तो फिर हम क्या बोलेंगे कि A B which is, which is parallel to P Q, मतलब जो हमें प्रूव करना था वो हमने प्रूव कर दिया। तो आ जाइए यहाँ पे लास्ट में हम लोग आंसर लिख देते हैं। क्या लिखेंगे, फ्रॉम वन एंड टू, वन और टू से हम क्या बोल सकते हैं कि अगर मैं इन दोनों को जोड़ूं, O M A plus angle O N P, तो कितना आएगा, नब्बे प्लस नब्बे, नाइन्टी प्लस नाइन्टी, दोनों मिला करके 180 डिग्री हो जाएगा, राइट। तो हम यहाँ पे क्या बोल सकते हैं कि therefore chord A B is parallel to chord P Q by which test, तो यहाँ पे लिखेंगे हम लोग by interior angle test, by interior angle test, ठीक है। यहाँ पर आप लिख देना हेंस कॉमा प्रूव्ड, यानी जो हमें प्रूव करना था वो हमने इधर प्रूव कर दिया है, ठीक है। तो देखो हमें यही प्रूव करना था ना, chord A B is parallel to chord P Q, जो हमने इधर प्रूव कर दिया, आप देख सकते हो। तो ये है बच्चों आप लोगों का फाइनल आंसर। देखो आसान था ना क्वेश्चन नंबर सिक्स भी, इसमें ज़्यादा कुछ डिफिकल्ट है ही नहीं, बस आपको सारी प्रॉपर्टीज़ पता होनी चाहिए और प्रॉपर्टीज़ मैंने आप लोग को पहले ही बता दिया था, ठीक है। और बाकी हाइपोटेनियस ये जो होता है पाइथागोरस थ्योरम, ये तो आप जानते ही हैं पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है, पहले से सीखते हुए आ रहे हो। और यहाँ पर एक और प्रॉपर्टी हमने लगाई, ये इंटीरियर एंगल टेस्ट वाली, तो ये आपने ऑलरेडी पैरेलल लाइंस में पढ़ा था, है ना। तो कुछ भी आपके लिए नया नहीं है, आप देख सकते हो यहाँ पर ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है, देख लीजिए इसको अच्छे से। और इसी के साथ ही Practice Set 6.1 है ना स्टूडेंट्स, देखो ये Practice Set 6.1 ये होता है कंप्लीट, हमने सब कुछ कंप्लीट कर लिया है, इसके आ, सारे बेसिक कंसेप्ट भी समझ लिए हैं और जो क्वेश्चंस दिए गए थे उनको भी हम सॉल्व कर आ, मतलब इनको भी हमने सॉल्व कर लिया है, ठीक है। और इसकी पीडीएफ फाइल जो है ना ये आप लोग को अवेलेबल करवा दी जाएगी हमारे ऐप के अंदर, ठीक है। Telegram चैनल में भी मैं अपलोड कर दूंगी, तो आप लोग यहाँ से जाकर के पीडीएफ फाइल ले सकते हैं, ओके। और बाकी ये हमारी ऑफिशियल इंस्टा आईडी है, आप लोग हमें इस पर भी फॉलो कर सकते हैं, ठीक है जी। अभी नेक्स्ट वीडियो में हम क्या सॉल्व करेंगे, तो Practice Set 6.2 के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो जितना सिखाया है अच्छे से प्रैक्टिस करो, कुछ नहीं समझता है तो मुझे बता सकते हैं आप लोग। और मिलेंगे अगले वीडियो में, ध्यान रखिएगा अपना, ठीक है। चलिए बाय एवरीवन।